स्टूडेंट देखिए, जो विद्यार्थी इसकी महत्वता को समझ रहे हैं कि one word substitution vocabulary section कितना इंपॉर्टेंट होता है इंग्लिश में, वो इस वीडियो को देख रहे हैं। और ये जो है कि क्लास नंबर दूसरा है एसएससी एमटीएस वाले एग्जाम के लिए, सीएचएसएल वाले एग्जाम के लिए, सीजीएल और साथ ही साथ airforce/navy के लिए। आइए देखते हैं यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है। ध्यान देंगे इंग्लिश का जो लेवल है वो सब एक ही होता है, सीजीएल का लेवल थोड़ा सा ऊपर होता है, इसलिए हम इस वीडियो का भी लेवल ऊपर रख के ही आपको बताएंगे। यहाँ पर है कि one who has narrow and prejudiced religious view. अब इसका मतलब क्या हुआ sir? One who has narrow, narrow मतलब बहुत तुच्छ होता है, ऐसा लोग, ऐसे लोग जो है कि बहुत नैरो माइंडेड हैं और क्या है, बहुत ही धार्मिक विचारों वाला व्यक्ति है, तो उनको क्या कहेंगे? तो यहाँ पर देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आते हैं, ऑप्शंस को समझते हैं। रिलीजियस लिखा हुआ है ना ऑप्शन नंबर ए में, रिलीजियस का मतलब होता है धार्मिक, और ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है फैनेटिक, फैनेटिक का मतलब फैनेटिक, ठीक है। अच्छा, ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही हो जाएगा। देखिए ऑप्शन सी बिगट, बिगट का मतलब होता है कट्टर या धर्मांध, तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी गॉड फियरिंग मतलब पता है भगवान से जो डरता है, गॉड से फियर करता है, भगवान से जो डरता है। क्लियर। आइए अगले वन वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि the action of looking within और इनटू वंस ओन माइंड। क्या मतलब हुआ? मतलब कि अपने भीतर या अपने मन को देखने की क्रिया। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। ऑप्शन नंबर ए में है ऑब्जर्वेशन। क्या लिखा हुआ है सर? ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन का मतलब होता है अवलोकन करना या कि फिर निगरानी करना। अगर गलती से इसका सिनोनिम पूछ दे तो आप सर्विलांस बता देंगे, ठीक है। नेक्स्ट की तरफ यहाँ पर आते हैं। अगला देखिए एग्जामिनेशन लिखा हुआ है। एग्जामिनेशन का मतलब क्या होता है आपको पता ही है, परीक्षा होता है। नेक्स्ट देखिए इंट्रोस्पेक्शन लिखा हुआ है। इंट्रोस्पेक्शन का मतलब होता है आत्मनिरीक्षण, तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा। The action of looking within और इनटू वंस ओन माइंड, मतलब कि अपने माइंड में देखने की जो प्रक्रिया है, अपने आप को जांचने की जो प्रक्रिया है, उसको आत्मनिरीक्षण बोलते हैं और इंग्लिश में उसको बोलते हैं इंट्रोस्पेक्शन। क्लियर। नेक्स्ट है इंट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट का मतलब होता है अंतर्मुखी। कल हम बत, आपके जो है कि कल की वीडियो में बताए थे कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने काम से काम मतलब रखते हैं, उसको इंट्रोवर्ट बोलते हैं ना, किसी से कोई मतलब नहीं रहता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए to confirm with the help of evidence, मतलब कोई भी चीज़ क्या करना, कंफर्म करना, कैसे? एविडेंस मतलब सबूत के मदद से, हेल्प ऑफ एविडेंस। क्लियर।
तो आइए यहाँ पर ऑप्शंस को देख लेते हैं। पहला ऑप्शन लिखा है करोबरेट। करोबरेट का मतलब होता है कोई भी चीज़ क्या करना, पुष्टि करना एविडेंस की मदद से, तो यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा। बाकी के ऑप्शन यहाँ पर समझेंगे। लिखा हुआ है इम्प्लीकेट। इम्प्लीकेट का मतलब होता है फंसाना या कि फिर चक्कर में डालना। नेक्स्ट जो सातवां, जो सी नंबर है वो लिखा हुआ है कि डेजिग्नेट। डेजिग्नेट का मतलब होता है नामित करना और एक्सट्रिकेट का मतलब होता है हल करना या फिर मुक्त करना। नेक्स्ट वन वर्ड की तरफ बढ़ते हैं डियर स्टूडेंट, आप बताइएगा। लिखा हुआ है कि one who is a dabbler in arts science और लिटरेचर, मतलब कि ऐसा जो कि कला, विज्ञान और साहित्य में क्या रखता हो, शौक रखता हो। क्लियर? तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर ए देखिए सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। डिलेटेंट, ठीक है, डिलेटेंट का मतलब डिलेटेंटी पढ़ सकते हैं इसको। डिलेटेंटी का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो आर्ट, कला और साइंस में क्या करता हूँ, शौक रखता हूँ। ठीक है, एस्थीट लिखा हुआ है ना, एस्थीट का मतलब होता है सौंदर्यवादी, सौंदर्य से संबंधित। माइस्ट्रो लिखा हुआ है, माइस्ट्रो का मतलब होता है कलाकार और कांसर का मतलब होता है विशेषज्ञ। नेक्स्ट वन वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि the time between midnight and noon. अब देखिए मिडनाइट का मतलब होता है आधी रात, मिडनाइट का मतलब आधी रात होता है, ठीक है, और नून का मतलब दोपहर होता है। मतलब रात्रि आधी रात से यानी कि 12 बजे से दोपहर तक, दोपहर के 12 बजे तक के बीच के समय को क्या कहते हैं, तो एएम बोलते हैं ना। आप देखते हैं मोबाइल में सुबह 7 बजे एएम लिखा रहता है, जैसे दोपहर के 12 बजता है तो पीएम लिख देता है। तो एएम का ही फुल फॉर्म, फुल फॉर्म है एंटी मेरिडियम। क्या है? एंटी मेरिडियम। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वही पूछ रहा है कि रात, आधी रात्रि, मध्य रात्रि कह सकते हैं, और से दोपहर के बीच का समय anti meridian. Clear? Option number C सही हो जाएगा। बाकी आपको पता है आफ्टरनून क्या होता है, एंटीपोड्स क्या होता है, इसका मतलब प्रतिलोभी होता है। और उसके बाद यहाँ पर आपको पता है एंटीनेल, एंटीनेल का मतलब प्रसूति पूर्व होता है। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, स्टिल एग्जिस्टिंग एंड नोन। कोई भी चीज़ जो है कि अभी भी क्या करता है, वो एग्जिस्ट करता है और जाना जाता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्सटेंट हो जाएगा। एक्सटेंट का मतलब, एक्सटेंट का मतलब एक्सटेंट, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एक्सटेंट का मतलब जो चीज़ अभी वर्तमान में मौजूद हो, एग्जिस्ट हो, ठीक। बाकी के ऑप्शन यहाँ पर समझते हैं। एक्सटेंट लिखा हुआ है, एक्सटेंट का मतलब होता है क्षेत्र, क्षेत्र होता है, ठीक है। सीमा मतलब लिमिट, कि इतना क्षेत्र है, इतना सीमा, इतना लिमिट है। देख रहे हैं एक्सटेंट और एक्सटेंट लगभग सेम दिखने वाला है, सेम प्रोनाउंसिएशन वाला है, बस इसमें ई है और इसमें ए है, ध्यान देंगे, ठीक है। तो एक्सटेंट और एक्सटेंट समझेंगे अंतर को। इसके मतलब होता है एक्स, इसका मतलब होता है लिमिट यानी सीमा, और इसके मतलब होता है वर्तमान मतलब जो चीज़ अभी मौजूद है, एग्जिस्ट करता है। क्लियर? अच्छा, ऑप्शन नंबर सी समझते हैं, यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, ठीक ना। सी वाले ऑप्शन को भी समझ लें। लिखा हुआ है एटर्नल, एटर्नल का मतलब होता है शाश्वत या अनादि। डी नंबर ऑप्शन देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है इमिनेंट, इमिनेंट का मतलब होता है निरंतर या कि फिर कंटिन्यूअस। आगे देखिए लिखा हुआ है फियर ऑफ हाइट, बहुत आराम से समझेंगे, कई बार पूछा गया ये, ठीक है। फियर ऑफ हाइट का मतलब क्या होता है? ऊंचाई से डर। ये खास करके एयरफोर्स के लिए बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। फियर ऑफ हाइट, ऊंचाई से डर। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एक्रोफोबिया, ठीक है। अच्छा, इसको याद कैसे करेंगे सर? देखिए एक्रो लग नहीं रहा कि एरो बोल रहा है, aeroplane, acro, aeroplane, acro relate करेंगे कि भाई एरोप्लेन में जाएंगे तो ऊंचाई होगा, ऊंचाई से डर, ऐसे। या छत से, या दो तीन तल्ला जो छत होता है या बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग होती है, वहाँ से लोगों को डर लगता है, that is acrophobia. एक चीज़ का हमेशा याद रखेंगे कि किसी भी शब्द के लास्ट में जब सफिक्स किया जाता है फोबिया, क्या सफिक्स किया जाता है? फोबिया, तो उसका मतलब होता है डर, टू फियर फ्रॉम समथिंग, किसी चीज़ से डर। आप देख रहे हैं इन चारों शब्द में फोबिया लिखा हुआ है लास्ट में, तो इसका मतलब है इन चारों का मतलब कहीं ना कहीं डर होगा। तो आइए चारों को समझ लेते हैं। पहला तो आपने जान गया कि यहाँ पर फियर ऑफ हाइट, ऊंचाई से डर रहेगा तो सर एक्रोफोबिया बोलेंगे। अब बाकी के समझते हैं। एग्रोफोबिया तब बोलेंगे जब भीड़ से डर होगा, ऑप्शन ए। ए वाला कह रहा है कि एग्रोफोबिया मतलब भीड़ से डर। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो भीड़ भाड़ वाली जगह से बहुत डरते हैं, अच्छा नहीं लगता उनको, ठीक है। अब हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया मतलब पानी से डर। हाइड्रो का मतलब हमेशा वाटर होता है, याद रखेंगे। कहते हैं ना जब डॉक्टर के यहाँ जाएंगे, गर्मी के समय चल रहा है, तो वो बोलेगा कि आपकी जो बॉडी है वो डिहाइड्रेट हो गई है। डिहाइड्रेट मतलब डी मतलब निकल जाना, हाइड्रेट मतलब पानी, तो डिहाइड्रेट, आपके शरीर से पानी ज़्यादातर निकल चुका है पसीना के तौर पर, इसलिए गर्मी का समय चल रहा है तो नींबू पानी और तमाम चीज़ें आप हमेशा अपने बॉडी को हाइड्रेट करते रहें, ठीक है, नहीं तो डिहाइड्रेट हो जाएंगे। तो हाइड्रो का मतलब होता है वाटर और फोबिया का मतलब डर, तो पानी से डर रहेगा तो हाइड्रोफोबिया। उसी तरह से पायरो का मतलब होता है फायर, मतलब आग, और फोबिया मतलब डर। कुछ लोग को आग से डर लगता है तो that is pyrophobia. Clear आपने समझा? पायरोफोबिया आग से डर, हाइड्रोफोबिया पानी से डर, एग्रोफोबिया भीड़ से डर और एक्रोफोबिया ऊंचाई से डर। लिख लीजिएगा चारों को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आसान भी है। अगला देखिए लिखा हुआ है कि highest point, the highest point. The क्यों लगा? क्योंकि हाईएस्ट जो है कि सुपरलेटिव डिग्री है, इसके पहले द लगा। तो the highest point का मतलब जो सबसे ऊंचा पॉइंट हो, जैसे एक मान लेते हैं एक पर्वत श्रेणी है, इसमें सबसे ऊंचा ये ऐसे करके, तो इसमें हाईएस्ट पॉइंट क्या हो गया? ये वाला, ठीक है, समझ रहे हैं ना, ये वाला हाईएस्ट पॉइंट है। तो उसी को बोल रहा है क्या कहेंगे उसको, एक शब्दों में कहते हैं डियर स्टूडेंट जेनिथ। क्या बोलते हैं? जेनिथ। बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, इसको जेनिथ भी बोल सकते हैं। इसकी साइनोनिम पूछे तो क्लाइमेक्स बता सकते हैं, एपेक्स बता सकते हैं, नून भी बता सकते हैं। क्लियर?
आपने देखा होगा कि कोई कई कई कोचिंगों का नाम होता है Zenith academy, Zenith hospital, Apex hospital, मतलब वो लोग अपना ये दिखाना चाहते हैं कि हमारा सबसे ऊंचा है, ठीक है, इसलिए जेनिथ नाम रखते हैं। तो जेनिथ का मतलब क्या होता है? शीर्ष बिंदु, सबसे ऊंची वाली चीज़, क्लियर। बाकी के ऑप्शन समझ लीजिएगा। हाइट का मतलब आपको पता ही है, जील का मतलब होता है उत्साह, रीच का मतलब होता है चोटी। तो यहाँ पर फिर से हमने आठ आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताया। उम्मीद है कि आपको आठों समझ में आए होंगे। बाकी आप चैनल पर नए तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसके बाद देख लीजिएगा, अगर कोई भी आपको डाउट होगा या कोई भी ऐसा शब्द होगा जो नहीं समझ में आएगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, कल हम आपको बता के ही आगे बढ़ेंगे। बाकी आप टेलीग्राम पर नहीं जुड़े तो the Sudheer Pandey search करके टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में डियर स्टूडेंट, तब तक के लिए आप मोटिवेटेड रहिए और हो सके तो इसके लिए एक नोट्स तैयार कर लीजिए ताकि आपको बाद में आसानी हो और कहीं से भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं गारंटी लेता हूं अगर आप इस सीरीज़ को कंप्लीट कर लेते हैं तो एसएससी का कोई एग्ज़ाम हो या डिफेंस का कोई एग्ज़ाम हो, बिल्कुल क्लियर कर लेंगे आप, ठीक है। चलिए बाय बाय, टेक केयर, जय।